Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture GK e learning platform पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं agriculture insurance company of India management trainee के 30 डेज़ के स्टडी प्लान के बारे में। आप सभी को पता है management trainees का एग्ज़ाम आपका 25 फरवरी को होने वाला है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी से date wise study plan discuss करूंगा। ये स्टडी प्लान आपका 26 जनवरी से स्टार्ट होगा और आपका 24 फरवरी तक ये आपका चलेगा। तो ये प्लान जो है वन मंथ का है। वन मंथ में आप इसकी तैयारी कैसे कर सकते हैं, कैसे इस इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, जानेंगे इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आपने अभी तक Agriculture GK ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप हमारे ऐप को इंस्टॉल करिए, क्योंकि हमारे ऐप पे आपको इंडिया में होने वाले सभी एग्रीकल्चर और एलाइड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कोर्सेज मिल जाते हैं अफोर्डेबल प्राइस पे, मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, बहुत सारे आपको फ्री नोट्स मिल जाते हैं, फ्री क्विज मिल जाती हैं, फ्री मॉक टेस्ट भी आपको मिल जाते हैं। तो उनको आप दे सकते हैं और इन फीचर्स का लाभ ले सकते हैं। तो इसके लिए आप हमारे ऐप को इंस्टॉल करिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आपने अभी तक Agriculture GK को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करिए, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके, क्योंकि हमारे चैनल पर आप सभी को एग्रीकल्चर जॉब की अपडेट्स और एग्रीकल्चर एग्जाम प्रिपरेशन की वीडियो सबसे पहले प्रोवाइड की जाती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, आप सभी को पता होगा जो आपका एग्ज़ाम है वो आपका 25 फरवरी को होने वाला है। तो ये प्लान आपका वन मंथ का मैंने बनाया है। वन मंथ में आपको तैयारी इसकी कैसे करनी है वो जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। पहली बात तो ये कि जब आप अपनी स्टडी स्टार्ट करें तो जो इसका सिलेबस है, सिलेबस की वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस सिलेबस को आप उसकी फ़ोटोकॉपी करा लें और फ़ोटोकॉपी को जो है जहाँ आप स्टडी करते हैं वहाँ पे दीवार पे चिपका लें, जिससे आप जो है डेली जो टॉपिक पढ़ते हैं उन पर टिक करते जाइए कि आप आपने इतना पढ़ लिया है और इतना पढ़ना आपको अभी बचा हुआ है। और आपको at least daily five to six hours पढ़ने ही पढ़ने हैं, क्योंकि ये जो आपका सिलेबस है, सिलेबस आपका जो है रीजनिंग, इंग्लिश, मैथ, कंप्यूटर और जीए, इन पांच पार्ट में डिवाइड है। इसके अलावा जो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर रहेगा वो भी इसमें इंक्लूड है। तो कुल आपके सिक्स पार्ट हो जाते हैं एग्ज़ाम पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो आपको इन सिक्स पार्ट को कवर करना है और ये कैसे कवर करना है जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन आप सभी को अपनी प्रिपरेशन को करने के लिए at least five to six hour daily पढ़ना है और आप जो है इस स्टडी प्लान को फॉलो करना है। इसके अलावा आपको जो है मैंने आपसे बताया था कि आपको जो है दीवार पे इसकी जो सिलेबस की फोटोकॉपी है वो चिपका लेनी है और आपको टॉपिक वाइज पढ़ते जाना है, टिक करते जाना है कितना आपने पढ़ लिया है, आपको प्रैक्टिस सेट्स लगाने हैं। और इसके अलावा आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स की वीडियोस हम प्रोवाइड करेंगे, वो वीडियोस भी आपको देखनी है और उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन करनी है। कल मॉर्निंग में हो सकता है जो मैथ का पेपर है वो हम प्रोवाइड करें। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि स्टडी प्लान को कैसे आप फॉलो करें। तो पहला इसमें आपका आता है 26 जनवरी का मॉर्निंग का शिफ्ट। अगर आप मान लो डेली फाइव आवर स्टडी करते हो तो आप जो है वन आवर दे सकते हैं ईच सब्जेक्ट को। 26 जनवरी को क्या करें आप, इस दिन आप जो है रीजनिंग में ऑर्डर एंड रैंकिंग की जो है, जो हमारी वीडियोस हैं जो हमारे Agriculture GK कोर्स पे अवेलेबल हैं, Agriculture Insurance Company of India management trainee के उस कोर्स की जो ऑर्डर एंड रैंकिंग की वीडियोस हैं वो क्लासेस आप देख सकते हैं, उन क्लासेस को आप फॉलो कर सकते हैं। और इंग्लिश वाले पार्ट में आप जो है Agriculture GK के जो कोर्स है AIC Management Trainee का, उसमें आप जो है नाउन की क्लासेस देख सकते हैं, इंग्लिश ग्रामर की क्लासेस को आप फॉलो कर सकते हैं और उनकी जो क्वेश्चन वगैरह है उनकी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ये आपको करना है। फिर आपका नेक्स्ट पार्ट आता है मैथ का पार्ट। नेक्स्ट जो वन आवर होगा, इस वन आवर में आपको जो है रेशियो एंड परसेंटेज के टॉपिक पे फोकस करना है। इसकी क्लासेस प्रोवाइड की गई हैं आप सभी को Agriculture GK ऐप पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग के कोर्स में, तो वो आपको फॉलो करनी है। इसके अलावा आपको जो है कंप्यूटर की ई बुक्स को, जो हम ई बुक प्रोवाइड करेंगे आप सभी को कंप्यूटर की, वो आपको पढ़नी है। सेम यही आपको जो जीए की हमारी ई बुक है, जीए जीएस की जो हमारी ई बुक है, उस ई बुक को आपको पढ़ना है। इसके अलावा जो मिसलेनियस टॉपिक्स हैं वो टॉपिक आप इस टाइम पे कवर कर सकते हो। अभी हमारे कंप्यूटर की ई बुक अवेलेबल नहीं हो पाई है, तो तब तक के लिए आप जो मिसलेनियस टॉपिक हैं उन पर आप फोकस कर सकते हैं। मान लो आपका कोई टॉपिक जो है बच जाता है इसमें में से, आपको टाइम ज़्यादा लगता है उसको पढ़ने में, तो वो आप इस टाइम पे कवर कर सकते हैं। ये प्लान आपका फाइव आवर का है। अगर आपके पास टाइम अच्छा है तो आप इसको टेन आवर भी कर सकते हैं। ईच सब्जेक्ट को आप दो घंटे भी दे सकते हैं। वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितना डेडिकेटेड हैं अपने एग्जाम को लेकर के, अपनी प्रिपरेशन को लेकर के। फिर आपका आता है ट्वेंटी सेवेंथ जनवरी। इस दिन आपको क्या करना है, सेम वही पैटर्न आपको जो है रिपीट करना है। ऑर्डर एंड रैंकिंग पढ़ना है आपको फर्स्ट टू आवर में या वन आवर में आपको पढ़ना है ऑर्डर एंड रैंकिंग। फिर आपका इंग्लिश में नाउन पढ़ना है आपको नेक्स्ट वन आवर में। फिर आपका मैथ में रेशियो एंड परसेंटेज के टॉपिक को फिर से रिवाइज करना है। जो टॉपिक जो आपकी वीडियोस बच गई हैं उन वीडियोस को आपको फॉलो करना है। देखिए जो हमने ये प्लान बनाया है दोस्तों, ये प्लान जो है आपका जो Agriculture GK ऐप पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग का कोर्स अवेलेबल है, ये प्लान उसके अकॉर्डिंग है। तो जैसे हमने इसमें क्लासेस प्रोवाइड की हैं, ये प्लान हमने उसके अकॉर्डिंग बनाया हुआ है, तो आपको हमारी क्लासेस इसी अकॉर्डिंग फॉलो करनी है अगर आपने हमारा कोर्स ले रखा है। फिर आपका आता है कंप्यूटर। इसके लिए आप जो है कंप्यूटर की ई बुक को पढ़ सकते हैं या मिसलेनियस टॉपिक जो आपके बच रहे हों, या आप जो है डिस्क्रिप्टिव पेपर की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप जो है अपने कंप्यूटर या डेस्कटॉप में जो एम एस वर्ड होता है उसको ओपन करके उसमें जो ऐसे होता है और जो डिस्क्रिप्टिव पेपर का जो रहता है उसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपनी टाइपिंग स्पीड को अच्छी कर सकते हैं और जो ग्रामर में मिस्टेक होती है उनको आप इम्प्रूव कर सकते हैं। तो डेली आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर की प्रैक्टिस भी करनी रहेगी, वो आप जो है मिसलेनियस वाले टॉपिक्स में कवर अप कर सकते हैं। फिर आपका आता है जीए और जीएस का पार्ट नेक्स्ट आवर में, उसमें आपको जो हमारी ई बुक है जीए और जीएस की वो कवर अप करनी है, उसको पढ़ना है और मिसलेनियस टॉपिक को आपको पढ़ना है। फिर आपका आता है ट्वेंटी एथ जनवरी, इस दिन आपको कोडिंग डिकोडिंग वाले टॉपिक पे फोकस करना है। ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन को आपको जो है कोडिंग डिकोडिंग के टॉपिक्स पे फोकस करना है। और नेक्स्ट के टू आवर के लिए आप जो है इंग्लिश ग्रामर प्रोनाउन पे फोकस कर सकते हो अट्ठाईस और उनतीस जनवरी को। फिर आपका जो नेक्स्ट टू आवर है उसमें आप जो है रेशियो एंड परसेंटेज को लगा सकते हो मैथ में, और स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस को लगा सकते हैं आप जो है ट्वेंटी नाइन जनवरी को मैथ में। फिर आपका आता है कंप्यूटर का पार्ट, इसमें आप जो कंप्यूटर की ई बुक है उसको पढ़ सकते हैं या आप डिस्क्रिप्टिव जो पेपर है इंग्लिश का उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं अट्ठाईस और उनतीस तारीख को। फिर आपका आता है जीएस और जीए का पार्ट, इसमें आप जो हमारी जीए और जीएस की ई बुक है उसको पढ़िए और मिसलेनियस टॉपिक्स पे आप फोकस कर सकते हैं। आप लास्ट सिक्स मंथ का जो करंट अफेयर है उसकी वीडियोस यूट्यूब से देख सकते हैं, काफ़ी चैनल वीडियोस डालते हैं लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर की, तो एग्जाम में आपके लास्ट सिक्स मंथ का जो करंट अफेयर है वही आएगा, तो वो वीडियोस आप फॉलो कर सकते हैं। फिर आपका आता है थर्टी जनवरी, इस दिन क्या करना है आपको डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के टॉपिक फोकस करने हैं रीजनिंग में। सेम यही आपको थर्टी वन तारीख को भी करना है, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के टॉपिक पे फोकस करना है। नेक्स्ट के जो होंगे टू आवर, इसमें आपको जो है इंग्लिश ग्रामर आर्टिकल पे फोकस करना है तीस और इकतीस तारीख को। फिर आपका मैथ में जो है आप जो है तीस तारीख को स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस के टॉपिक पे फोकस कर सकते हो और इकतीस जनवरी को आप जो है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट के टॉपिक पे फोकस कर सकते हो। इनको आप लगा सकते हो, उनके प्रैक्टिस सेट्स जो होते हैं वो सॉल्व कर सकते हो। और जो Agriculture GK प्लेटफॉर्म पे आप सभी को कंसेप्चुअल वीडियोस प्रोवाइड की गई हैं, जो ट्रिक्स बताई गई हैं, उन ट्रिक्स को आप फॉलो कर सकते हैं और इनके प्रैक्टिस सेट्स भी लगा सकते हैं। प्रैक्टिस सेट्स वगैरह आपको हमारे कोर्स में प्रोवाइड किए गए हैं। फिर आपका आता है कंप्यूटर का पार्ट। कंप्यूटर वाले पार्ट को आप हमारी जो कंप्यूटर वाली ई बुक है उसको पढ़ सकते हैं, और अगर अभी ई बुक कोर्स में अवेलेबल नहीं हुई हो तो आप उस केस में जो है जो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर है इंग्लिश का, उस पर फोकस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्टिव पेपर के जो प्रैक्टिस है उसको आप कर सकते हैं, अपनी टाइपिंग स्पीड को मेंटेन कर सकते हैं। जीए और जीएस की ई बुक को आप पढ़िए नेक्स्ट टू आवर के लिए। जीए और जीएस में आप जो है, जैसे आपका किसी दिन आपने हिस्ट्री पढ़ लिया तो लगातार दो दिन आप हिस्ट्री पढ़िए, ऐसे ही दो दिन आप पॉलिटी पढ़ सकते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह कवर कर सकते हैं दो दिनों में। फिर आप जो है जियोग्राफी हो गई, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गई, ऐसे ही आप जो है दो दिन का प्लान लेकर चलिए, दो दिन जो है आप एक पढ़ सकते हैं। आपके पास ओनली वन मंथ है प्रिपरेशन के लिए, तो आपको जो है स्मार्ट स्टडी करनी है। फिर आपका आता है फर्स्ट फरवरी। फर्स्ट फरवरी को आपको जो है इनइक्वलिटीज़ लगानी है रीजनिंग के पार्ट में, और आपको जो है इंग्लिश में इंग्लिश ग्रामर एडजेक्टिव के टॉपिक्स पे फोकस करना है, उनकी वीडियोस देखनी है और उनकी क्लासेस को फॉलो करके आप जो है उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। और मैथ में आप जो है सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट के टॉपिक को कर सकते हैं या मिसलेनियस टॉपिक्स को कवर अप कर सकते हैं। इसके अलावा कंप्यूटर में आप जो है कंप्यूटर की ई बुक को पढ़ सकते हैं या आप जो है डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जीए और जीएस में आप जो है क्या कर सकते हैं, जो हमारी ई बुक है उसको पढ़ सकते हैं। तो ये आपका जो है स्टार्टिंग के दिनों का प्लान हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आपका आता है सेकेंड फरवरी। सेकेंड फरवरी को क्या करना है, आपको जो है आपको जो है इनइक्वलिटीज लगानी है रीजनिंग में, और आपको जो है इंग्लिश में कंजक्शन वाले टॉपिक पे फोकस करना है। ग्रामर, देखिए जो ग्रामर होती है वो जो है इंग्लिश का बेस होती है। अगर आपका ग्रामर स्ट्रांग है, अगर आपकी अगर आपके ग्रामर के रूल अगर आपके आपको पता है, तो जो आपका जो आगे की इंग्लिश होती है वो आप अच्छे से कर ले जाओगे। क्योंकि मोस्टली जो आपके बैंकिंग एग्जाम्स में या जो आपका एआईसी का एग्जाम होगा उसमें जो आएगी इंग्लिश, उसमें अगर आपकी ग्रामर अच्छी है तो आप इंग्लिश में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो आपको ग्रामर पे काफ़ी अच्छे से फोकस करना है। और Agriculture GK प्लेटफॉर्म पे जो क्लासेस प्रोवाइड की गई हैं ग्रामर के लिए या इंग्लिश के लिए, उनमें काफ़ी अच्छे से समझाया गया है, काफ़ी अच्छे से फैकल्टी ने आप सभी को इंग्लिश पढ़ाई है, तो उन वीडियोस को आप फॉलो करिए। फिर आपका आता है मैथ का पार्ट। मैथ के पार्ट में नेक्स्ट टू our में आप जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन लगा सकते हैं। कंप्यूटर में आप जो है कंप्यूटर की ई बुक को पढ़ सकते हैं या आप जो है डिस्क्रिप्टिव पेपर की प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए डिस्क्रिप्टिव पेपर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो डिस्क्रिप्टिव पेपर की प्रैक्टिस आपको डेली करनी है। फिर आपका आता है जीएस और जीए का पार्ट। इसमें आप जो है जीएस और जीए की ई बुक को पढ़ सकते हैं या मिसलेनियस टॉपिक पे फोकस कर सकते हैं। फिर आपका आता है थर्ड फरवरी। इस दिन आप जो है ब्लड रिलेशन के टॉपिक पे फोकस करिए। थर्ड और फोर्थ को आप जो है पढ़ सकते हो blood relationship, blood relation sorry reasoning में। इंग्लिश में आप जो है थर्ड फरवरी को एडजेक्टिव पढ़, एडवर्ब पढ़ सकते हो और फोर्थ फरवरी को आप जो है प्रीपोजिशन पढ़ सकते हो ग्रामर में। मैथ्स में आप जो है थर्ड को पढ़ सकते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन और फोर को आप पढ़ सकते हैं अप्रोक्सीमेशन एंड सिंप्लीफिकेशन।
कंप्यूटर में आप जो है डिस्क्रिप्टिव पेपर की प्रैक्टिस कर सकते हो इंग्लिश की, या आप जो है हमारी कंप्यूटर वाली ई बुक को पढ़ सकते हो। फिर आपका आता है जीएस और जीए का पार्ट। इसमें आप जो है जीएस और जीए की ई बुक को पढ़िए, मिसलेनियस टॉपिक को सॉल्व करिए। फिर आपका आता है फिफ्थ जनवरी फिफ्थ फरवरी। फिफ्थ फरवरी को आप रीजनिंग में अल्फा न्यूमेरिक सीरीज जो आपकी है, फिफ्थ और सिक्स फरवरी को आप जो है इन पे प्रैक्टिस करिए, इनके क्वेश्चन को लगाइए और इनकी वीडियोस को फॉलो करिए Agriculture GK ऐप से। फिर आप जो है फिफ्थ और सिक्स फरवरी को आप क्या करिए, इंग्लिश में वर्ब पढ़िए और टेंस पढ़िए। फिफ्थ और सिक्स फरवरी के दिन आप जो है मैथ्स में अप्रॉक्सीमेशन एंड सिंप्लीफिकेशन के टॉपिक पे फोकस करिए। इसके अलावा जो आपका एलसीएम और एचसीएम के टॉपिक है इन पे फोकस करिए। एलसीएम और एचसीएफ के एग्जा आपके एग्जाम में केवल एक क्वेश्चन आ सकता है या एक एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, तो इस पर आपको टाइम उतना नहीं देना है, आपको बस केवल एक दिन ही इसकी प्रैक्टिस करनी है। कंप्यूटर में आप जो है कंप्यूटर की ई बुक को पढ़ सकते हैं या जो है डिस्क्रिप्टिव पेपर की प्रैक्टिस कर सकते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में। इसके अलावा जीए और जीएस में आप जो है उसके जो टॉपिक्स हैं वो कवर अप कर सकते हैं, हमारी जो ई बुक है उसको पढ़ सकते हैं। फिर आपका आता है सेवेंथ और एट फरवरी। इस दिन आप जो है लॉजिकल और क्रिटिकल रीजनिंग को लगा सकते हैं रीजनिंग में। इंग्लिश में आप जो है एंटोनिम और सिनोनिम को लगा सकते हैं, आइडम एंड फ्रेसेस को लगा सकते हैं, और मैथ में आप जो है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। कंप्यूटर और जीए और जीएस में आपको जो है ई बुक पढ़नी है और आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर जो आपका आता है इंग्लिश का उसकी प्रैक्टिस करनी है। तो ये आपका हो गया नेक्स्ट प्लान। आगे बढ़ते हैं। फिर आपका आता है नाइन्थ फरवरी। नाइन्थ को क्या करना है आपको जो है नाइन्थ और टेंथ को आपको जो है पजल लगाने हैं। रीजनिंग में आप पजल के टॉपिक्स पे फोकस करिए, इंग्लिश में आप फिलर्स को लगाइए और आपका जो है मैथ्स में आप प्रोबेबिलिटी के टॉपिक को लगाइए। ये भी इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, इसका एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है या इसका एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। प्रॉब्लम ऑन एजेस के टॉपिक को लगाइए आप टेन फरवरी को। फिर जो है आपका जो है कंप्यूटर में आप जो है कंप्यूटर की ई बुक को पढ़िए और जो है डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की प्रैक्टिस करिए। जीए और जीएस में आप जो ई बुक है उसको पढ़िए, करंट अफेयर की वीडियोस को आप फॉलो करिए। फिर आपका आता है इलेवेंथ फरवरी और ट्वेल्थ फरवरी। इस दिन आपको क्या करना है, रीजनिंग में सीटिंग अरेंजमेंट के टॉपिक से फोकस करना है और आपका इंग्लिश में आप क्लोज टेस्ट लगाइए, रीडिंग कंप्रीहेंशन की प्रैक्टिस करिए। मैथ्स में आप जो है एवरेज वर्क एंड टाइम के जो टॉपिक्स हैं इन टॉपिक्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं इलेवन और ट्वेल्व फरवरी को। और कंप्यूटर में आप जो है ई बुक को पढ़ सकते हैं या जो मिसलेनियस टॉपिक है जैसे आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर हो गया उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए डिस्क्रिप्टिव पेपर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको ऑनलाइन मोड में जो है ऐसे वगैरह और जो प्रेसी वगैरह होगा वो लिखना रहेगा, तो उसकी प्रैक्टिस आप डेली करिए जिससे आपकी अच्छी स्पीड बन जाए और आपकी जो ग्रामर वाली मिस्टेक है वो आपकी क्लियर हो जाए।
जीए और जीएस में आप जो है जीएस की ई बुक पढ़ सकते हो, जो आपके टॉपिक बचे हुए हैं उन पर आप फोकस कर सकते हो। फिर आपका आता है थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन फरवरी। इसमें क्या करना है आपको जो है थर्टीन को आपका जो है रीजनिंग में आप सीटिंग अरेंजमेंट पढ़िए, फोर्टीन फरवरी को रीजनिंग में आप डाटा सफिशिएंसी पढ़िए और फिफ्टीन को आप सिलोगिज्म पढ़िए रीजनिंग में। अगर बात की जाए इंग्लिश की तो इंग्लिश में आप थर्टीन फरवरी को रीडिंग कंप्रीहेंशन लगा सकते हैं, फोर्टीन को आप क्लोज टेस्ट लगा सकते हैं और फिफ्टीन को आप एरर डिडक्शन लगा सकते हैं। सेम अगर बात की जाए मैथ की तो मैथ में आप जो है थर्टीन फरवरी को पाइप एंड सिस्टम्स पे फोकस कर सकते हो, फोर्टीन को आप नंबर सीरीज लगा सकते हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं तो ये आप कर सकते हो। फिफ्टीन को आप प्रॉफिट एंड लॉस के टॉपिक पे फोकस कर सकते हो। कंप्यूटर में आप जो है थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन को जो ई बुक हमारी है उसको पढ़िए, प्लस आप डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की प्रैक्टिस करिए। सेम यही आपको फॉलो करना है जीए और जीएस में, इसमें भी आपको ई बुक पढ़नी है और इसके अलावा आपको जो है जो टॉपिक मिसलेनियस है उनकी उन, उनको जो है अच्छे से पढ़ना है, कवर अप करना है। फिर नेक्स्ट आपका आता है सिक्सटीन, सेवनटीन एंड एटीन फरवरी। इसमें क्या करना है आपको बेसिकली, इसमें आपको जो है सिक्सटीन को रीजनिंग में आपको सिलोगिज्म पढ़ना है, सेवनटीन को आपको सिलोगिज्म पढ़ना है और एटीन को आपको मिसलेनियस टॉपिक्स पे फोकस करना है। जो आपके टॉपिक बच गए हों उन टॉपिक्स को आप सॉर्ट आउट करिए और उन टॉपिक्स को आप पढ़िए। इंग्लिश में आपको सिक्सटीन फरवरी को एक्टिव एंड पैसिव वॉइस पे फोकस करना है, सेवनटीन को आप डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश टेस्ट को दे सकते हैं। Agriculture GK ऐप पे आपको डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के टेस्ट मिल जाएंगे, वो आप दे सकते हैं। और इसके अलावा एटीन फरवरी को आप डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश टेस्ट को दीजिए फिर से। मैथ में आप डीआई लगाइए तीनों दिन, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन। डीआई काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपके एग्जाम में एटलीस्ट वन क्वेश्चन तो आएगा ही आ ही आएगा ही आएगा और वन क्वेश्चन में जो है फाइव क्वेश्चन आपके होते हैं, तो डीआई आपको पढ़नी है, कंप्यूटर की ई बुक पढ़नी है और डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की प्रैक्टिस करनी है, मिसलेनियस टॉपिक पढ़ने हैं। जीए और जीएस में आप जो है लास्ट सिक्स मंथ का जो करंट अफेयर है उसकी वीडियोस को देखिए और उसके कंटेंट को फॉलो करिए। नाइनटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन फरवरी, इसमें आपको मिसलेनियस टॉपिक पे फोकस करना है, प्रैक्टिस सेट्स लगाने हैं और Agriculture GK ऐप पे आपको मॉक टेस्ट अवेलेबल हो जाएंगे, उन मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करिए आप इन तीन दिन। इंग्लिश में आप डिस्क्रिप्टिव टेस्ट लगाइए, और इसके अलावा मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करिए। मैथ में भी आप जो है जो आपके बचे हुए टॉपिक हैं उन टॉपिक से फोकस करिए, डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की प्रैक्टिस करिए। इसके अलावा आप जो है मैथ में मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करिए, प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखिए। कंप्यूटर में आप जो प्रैक्टिस सेट्स हैं उनको लगाइए, ई बुक को पढ़िए, मिसलेनियस टॉपिक को कवर करिए आप। और इसके अलावा जीए और जीएस में आप जो है ई बुक को पढ़िए, करंट अफेयर को पढ़िए और प्रैक्टिस सेट्स लगाइए और मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करिए। फिर आपका आता है फाइनल स्टेज, जिसमें आप जो है 22 और 24 इन दो दिनों में क्या करेंगे, आप प्रैक्टिस सेट्स लगाएंगे, मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे Agriculture GK ऐप से। सेम यही चीज़ें आपको फॉलो करनी है पूरा दिन, आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, मॉक टेस्ट लगाने हैं, प्रीवियस ईयर पेपर्स की वीडियोस को फॉलो करनी है, उन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करनी है। तो ये आपका जो है थर्टी डेज़ का स्टडी प्लान हो गया और पच्चीस को आपका एग्ज़ाम रहेगा और पच्चीस को आपको जो है जाना है और अच्छे से एग्ज़ाम दे के आना है। आपको अपने ऊपर पूरा विश्वास रखना है कि मैंने जो पढ़ा है उतना इनफ है और मैं अच्छा कर सकता हूँ। जब आपको अपने ऊपर विश्वास होगा तब आप अच्छा कर पाएंगे और आप एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। और अगर आपको इस एग्ज़ाम को क्रैक करना है तो Agriculture GK प्लेटफॉर्म ने इसके लिए क्रैश कोर्स लॉन्च किया है। आप हमारे क्रैश कोर्स को बाई कर सकते हैं, उससे जुड़ सकते हैं। क्रैश कोर्स में आपको जो है अभी 15% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप कोर्स को एनरोल करोगे। और एनरोल करने से पहले अगर आप फर्स्ट 50 कूपन कोड को यूज करोगे तो आपको जो है 15% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और जिन लोगों ने हमारा कोई कोर्स बाई कर रखा है, जो हमारे प्रीवियस स्टूडेंट्स हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए आपका जो है 10% एडिशनल डिस्काउंट भी इसमें मिलेगा। इसके लिए जो प्रीवियस बच्चे हैं वो आप जो वो जो है इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं, तो उनको एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। उनको अपनी ईमेल भेजनी होगी व्हाट्सएप पे, तो उनको जो एडिशनल डिस्काउंट है टेन परसेंट का वो भी मिल जाएगा इस कोर्स में। अगर बात की जाए कोर्स के बारे में तो कोर्स की जो फ़ी है वो आपकी ट्वेंटी सिक्स नाइन नाइन रुपीज़ रखी गई है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसको बाई करने की लिंक मिल जाएगी और इस कोर्स में आपको 250 प्लस आवर की वीडियो क्लासेस मिलेंगी जो कि आपकी लाइव और रिकॉर्डेड दोनों रहेंगी। आपको जीएस की और कंप्यूटर की ई बुक दी जाएगी, डिस्क्रिप्टिव और ऑब्जेक्टिव पेपर्स के आपको मॉक टेस्ट दिए जाएंगे, स्पेशल लाइव क्लासेस आपको दी जाएंगी इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव पेपर की, प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे और इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको इसमें दिया जा रहा है। तो इस कंप्लीट फीचर्स के लिए, इस कंप्लीट कोर्स के लिए, इस क्रैश कोर्स के लिए आप जो है Agriculture GK ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट agriculturegk.in पर जा करके इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। सभी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई हैं, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, मेरे नंबर की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, ये था लास्ट थर्टी डेज़ का स्टडी प्लान। अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो निश्चित ही आप एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे और एग्जाम में अच्छे से अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और जो फिफ्टी वैकेंसीज आई हुई है इसमें में से एक सीट आपकी पक्की हो जाएगी अगर आप इसे अच्छे से फॉलो करते हैं और daily six to eight hour study करते हैं तो आपका सिलेक्शन होकर रहेगा। तो थैंक यू सो मच, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।